स्वागत है आप सभी का। लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजों के बाद देश को अब नई सरकार का इंतजार है। एनडीए को मिले बहुमत के बाद भाजपा के नेतृत्व में एनडीए सरकार बनाने जा रही है। एनडीए संसदीय दल की आज बैठक होनी है। इस बैठक में Narendra Modi को एनडीए संसदीय दल का नेता चुना जाएगा। बैठक में एनडीए के घटक दलों के नवनिर्वाचित सांसदों के अलावा भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री भी शामिल होंगे। बैठक के बाद Narendra Modi सरकार बनाने का दावा पेश कर सकते हैं। बता दें कि एनडीए के पास दो सौ बानवे सांसद हैं, जो 543 सदस्यीय लोकसभा में बहुमत के दो सौ बहत्तर के आंकड़े से अधिक है। तो ये महत्वपूर्ण बैठक आज एनडीए संसदीय दल की होने वाली है और शैलेंद्र मिश्र हमारे साथ जुड़ रहे हैं। शैलेंद्र थोड़ी देर बाद जुड़ेंगे और जैसा कि हम आपको बता रहे हैं पाँच सौ तैंतालीस सदस्यों की लोकसभा में बहुमत के आंकड़े से पार कंफर्टेबल मेजॉरिटी में आज एनडीए गठबंधन इस वक्त <clears throat> स्पष्ट नजर आ रहा है। और आपको याद होगा कि चुनाव के नतीजों के बाद बैठक भी एनडीए की हो चुकी है, जिसमें सभी ने अपना समर्थन अपने सर्वोच्च नेताओं के हस्ताक्षर के साथ भाजपा को सौंपा और अब उसके बाद एनडीए के संसदीय दल की बैठक बहुत ही महत्वपूर्ण अब से थोड़ी देर में, जिसमें माना जा रहा है कि प्रधानमंत्री को इस गठबंधन का नेता चुना जा सकता है और एनडीए एनडीए सरकार दावा पेश कर सकती है। शैलेंद्र शैलेंद्र मिश्र हमारे साथ जुड़ रहे हैं। शैलेंद्र, क्या खबर है, कब तक ये बैठक शुरू हो सकती है और कौन से वो बड़े चेहरे जिन पर सभी की निगाहें हैं?
देखिए, 11 बजे के बाद तमाम जो बड़े चेहरे हैं वो यहाँ पर आने शुरू हो गए हैं। पीयूष गोयल अब से थोड़ी देर पहले आए हैं, हम मुंबई से जीते हैं, हम जानते हैं। शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री, वो अब से थोड़ी देर पहले पहुंच चुके हैं। केशव मौर्य उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री, वो अब वो पहुंच चुके हैं। तमाम देश भर के अलग अलग राज्यों से एनडीए के जो नेता हैं वो यहाँ पर पहुंच रहे हैं। जो एनडीए के सांसद हैं वो यहाँ पहुंच रहे हैं। BJP शासित राज्यों के मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री पहुंच रहे हैं। साढ़े ग्यारह बजे के बाद कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi यहाँ पर आएंगे, तब उसके बाद औपचारिक तौर पर ये एनडीए की बैठक शुरू होगी, जिसमें एनडीए के नेता तो शामिल होंगे ही, एनडीए के नवनिर्वाचित सांसद शामिल होंगे। इसके साथ ही साथ जो BJP शासित राज्यों के मुख्य मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा के जो सांसद हैं BJP के, वो भी मौजूद रहेंगे। एनडीए संसदीय दल का नेता औपचारिक तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुना जाना है इसी बैठक में, और इसके बाद आज ही दावा पेश करने के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के पास एनडीए के नेता जाएंगे। तो ये पूरी प्रक्रिया होगी। संबोधन भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का होगा संसदीय दल के नेता चुने जाने के बाद, ऐसा कहा जा रहा है, और अभिनंदन किया जाएगा जो प्रचंड जीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में मिली है, उस, उसको लेकर उनका धन्यवाद जताया जाएगा। और एनडीए के जो नवनिर्वाचित सांसद हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना नेता चुनेंगे अठारहवीं लोकसभा में। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है।
लेकिन शैलेंद्र, गठबंधन तो पहले भी था, एनडीए पहले भी थी, इस बार एनडीए में ऐसा क्या खास है कि सभी लोग गठबंधन की बातें ज्यादा कर रहे हैं, गठबंधन धर्म की बातें ज्यादा कर रहे हैं, आ, ऐसा क्यों है और आ, क्या कुछ बदलाव आ सकता है? पहले भी एनडीए था और अब इस बार भी एनडीए सत्ता में आया है, फर्क क्या है?
देखिए, बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है। 2004 में अपने दम पर BJP को दो सौ बयासी लोकसभा सीट आई थी और एनडीए के साथ वो उससे ऊपर थी। 2019 में अपने दम पर 303 सीट आई थी और एनडीए के साथ आंकड़ा 350 से ऊपर था। इस बार अपने दम पर BJP को 240 सीट आई है, एनडीए 300 से थोड़ा कसर रह गई एनडीए। तो एनडीए को पूर्ण बहुमत दो सौ बहत्तर से ऊपर है। जब 2014 और 19 में BJP अपने दम पर सरकार बना सकती थी, तब भी BJP ने एनडीए के सहयोगियों को जगह दी थी, सरकार में हिस्सेदारी दी थी, महत्वपूर्ण मंत्रालय दिया था और कहा था कि वो सभी अपने पार्टनर्स को साथ लेकर चलते हैं, क्योंकि चुनाव पूर्व गठबंधन करके वो चुनाव लड़े हैं। इस बार ये चर्चा इसलिए की जा रही है ज्यादा कि इंडी गठबंधन यानी जो विपक्ष का गठबंधन है, उनके कुछ नेताओं ने ऐसे बयानबाजी की या कुछ ऐसे संकेत दिए कि एनडीए के कुछ सहयोगियों से उनकी बातचीत हो सकती है या उनसे कुछ बातचीत जारी है। हालांकि बाद में मल्लिकार्जुन खड़गे जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, उन्होंने स्पष्ट तौर पर कह दिया कि वो विपक्ष में बैठेंगे, लोकसभा में लड़ाई लड़ेंगे। तब से वो बिल्कुल ये भी साफ हो गया कि विपक्ष अपनी तरफ से कोई प्रयास नहीं कर रहा, कम से कम मीडिया के सामने आकर कह रहा है। एनडीए के सभी घटक दलों ने एकजुटता से इस बात को कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो भी फैसला लेंगे मंत्रिपरिषद में जगह देने की संख्या के हिसाब से या जैसे भी, वो उन्हें मंजूर होगा, कोई डिमांड अपनी तरफ से नहीं है। लेकिन जो तस्वीरें दरअसल कुछ दिन चुनाव नतीजों के बाद आई, Nitish Kumar एक ही फ्लाइट में तेजस्वी यादव के साथ आए, इत्तेफाक था हालांकि वो बताया सूत्रों ने, तो उसको लेकर बड़ी कयासबाजी हुई, क्योंकि Nitish Kumar इससे पहले एक दो बार देखे तो विपक्ष के साथ रह चुके हैं, तेजस्वी यादव के साथ सरकार में रह चुके हैं बिहार में, तो उसको लेकर बड़ी चर्चा हुई। लेकिन JDU की तरफ से भी ये स्पष्ट कर दिया गया कि त्यागी ने कहा कि पूरी मजबूती से हिस्सा है JDU. और जब एनडीए के बैठक की तस्वीरें आई आपको याद होगा परसों जो एनडीए की बैठक हुई थी उसमें मुस्कुराते हुए चेहरे Nitish Kumar के, चंद्रबाबू नायडू के, प्रधानमंत्री के ठीक बगल में बैठे हुए, तो उन तस्वीरों ने तमाम संदेहों को पूरी तरह से साफ कर दिया कि एनडीए पूरी मजबूती से एकजुट है और पूर्ण बहुमत से ऊपर बहुमत मिला है और सरकार बनाया जा रहा है। फिर चर्चा इस बात की होने लगी कि किसको कितनी हिस्सेदारी होगी, क्योंकि JDU मजबूत तौर पर चुनाव जीत कर आया है, TDP के भी 16 सांसद जीत कर आए हैं, तो उनको ज़्यादा भागीदारी सत्ता में चाहिए होगी और ये स्वाभाविक भी है। हर कोई पार्टनर सहयोगी चाहता है कि सत्ता में उसकी भागीदारी हो अगर जनता ने उसे जिताया है। तो उसको लेकर BJP में एक तरह से राय भी है कि एनडीए के जो बड़े सहयोगी हैं उनको ज़्यादा जगह दी जानी चाहिए। यहाँ तक कि एनडीए के जो कम सांसदों वाले यानी एक या दो सांसदों वाली जो पार्टी है उनमें से भी हम देखेंगे कि हो सकता है कि कुछ लोगों को मंत्री बना दिया जाए, जिससे कि एक संदेश जाएगा कि एनडीए में जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो उतने सहयोगियों की जगह दी जा रही है। और पहले भी ऐसा किया गया। अनुप्रिया पटेल से दो सांसद उत्तर प्रदेश से थी, अनुप्रिया पटेल केंद्र में मंत्री 2014 के बाद बनी, 19 के बाद भी कुछ दिन बाद फेरबदल में बन गई थी। इस तरह से आप तमाम अन्य सांसदों को देखिए, आरपीआई से रामदास अठावले इकलौते राज्यसभा से चुनकर आए, उनको मंत्री बनाया गया। ये एनडीए ने एक संकेत दिया कि वो कितना ख्याल रखती है पिछड़े वर्ग या दलित समुदाय से आने वाले सांसदों का, नेताओं का, और उनको सत्ता में भागीदारी देती है। एक तरफ तमाम फैसले पिछड़े और दलित के हित में तो लिए गए हैं, नीट में आरक्षण की बात हो, ओबीसी ओबीसी आयोग को संविधान दर्जा देने की बात हो, वहीं सरकार में हिस्सेदारी को लेकर आजाद भारत के बाद सबसे ज्यादा पिछड़े मंत्री बनाने का रिकॉर्ड अगर है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में है, 2019 के बाद जो फेरबदल हुआ था उसके बाद।
जी जी
तो अब ये चर्चा बहुत है कि महत्वपूर्ण मंत्रालय कौन से मिलेंगे JDU को या फिर TDP को। ये सही बात है कि जब TDP और JDU की महत्वपूर्ण भूमिका होने वाली है तो उनके सांसद जो मंत्री बनेंगे उनको महत्वपूर्ण मंत्रालय मिल सकते हैं, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं।
चलिए
लेकिन एक बात यह है जो संकेत आखिरी लाइन है कि सीसीएस के मंत्रालय, वित्त मंत्री, गृह मंत्री, रक्षा मंत्री, ये मंत्रालय सरकार में BJP अपने पास रखना चाहेगी, क्योंकि वो एक दृष्टिकोण रहा है 2014 से, वो उसकी निरंतरता आगे जारी रहेगी।
जी। जी, गठबंधन धर्म चुनाव से पहले कुछ और होता है शैलेंद्र, और सत्ता मिलने के बाद वो बदल इसलिए जाता है क्योंकि फिर प्राथमिकता होती है देश हित की, नीतियों पर समर्थन जुटाने की, देश को ऐसी नीति देने की जो सभी को एक साथ लेकर के जाए, क्योंकि सरकार और राजनीतिक दलों में फर्क होता है। गठबंधन आगे जाते हुए क्या आपको लगता है कि एनडीए के जो घटक दल ये कह रहे हैं कि वो प्रधानमंत्री के साथ हैं और मजबूती के साथ खड़े हैं, फिर ये खबरें क्यों उड़ाई जा रही हैं कि किसी को स्पीकर पद चाहिए, किसी को मंत्रालय चाहिए, किसी को अमुक संख्या में चाहिए? कुछ तो यह करें कि किस जिस पार्टी ने, आपने रामदास अठावले साहब का जिक्र किया, एक भी सीट इस बार नहीं जीती, फिर भी वो कह रहे हैं कि मंत्री बनाया जाना चाहिए। ये सब खबरें कहाँ से आ रही हैं? क्या लोगों को प्रधानमंत्री की कार्यशैली का अंदाज नहीं है?
तो देखिए अजय, थोड़ा
जी
अजय, थोड़ा समय दीजिए तो आपको बताऊंगा। देखिए, संख्या बल ही सब कुछ नहीं होता है, कई बार सांकेतिक जगह भी देनी होती है किसी समाज को भागीदारी देने के लिए। रामदास अठावले हों या तमाम पिछड़े या दलित नेता हों, कई बार उनकी पार्टी के कम सांसद जीतते हैं, फिर भी जगह इसलिए दी जाती है कि ये संदेश भी दिया जा सके और ये उचित भी रहता है कि उन्हें जगह देकर उस समाज को भी एक संदेश दिया जाता है कि सरकार में अधिकतम भागीदारी हम जहां तक संभव हो सकता है वो दलितों पिछड़ों की सुनिश्चित कर रहे हैं। आप जो चर्चा कर रहे हैं कि देखिए गठबंधन धर्म अलग होता है, सरकार की अलग बात होती है, बड़ा रोचक सवाल आप पूछ रहे हैं, उसको थोड़ा उलटकर अगर हम जवाब दें कि कई बार राजनीतिक हितों की वजह से चुनाव पूर्व गठबंधन से भी लोग निकलते हुए दिखाई दिए हैं और दूसरे दलों में जाते हुए दिखाई दिए हैं, और कई बार दूसरे दलों के लोग गठबंधन में आते हुए दिखाई दे रहे हैं दिए हैं जो सत्ता पक्ष के जो का गठबंधन है, जो सरकार में है। तो ये राजनीतिक उलटफेर हमने इतिहास में देखा है, लेकिन ये जो इस वक्त का मामला है इसमें एनडीए बहुत मजबूती से इसलिए खड़ा है कि दो हज़ार बहत्तर से ऊपर जाकर तीन सौ के करीब एनडीए है। पहली बात तो यह है। दूसरी बात यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में बहुत मजबूती से एक चुनाव लड़ा गया है, चुनाव पूर्व गठबंधन बनाकर। तो चुनाव पूर्व जब गठबंधन बनाया जाता है तो अलग से कोई समर्थन के ऐलान की जरूरत नहीं होती, अलग से ये कहने की जरूरत नहीं होती कि हम साथ हैं। वो जब मीडिया में कोई खबरें आती हैं तो उसके एक सफाई के लिए जरूर ये कहा जाता है कि देखिए हम साफ साथ हैं, और जब दावा पेश किया जाता है तो उन लोगों के दस्तखत समर्थन पत्र वाली ये बात कही जाती है कि देखिए इसीलिए हमने एनडीए ने नेता चुना है या गठबंधन ने नेता चुना है, और वो दावा पेश किया किया जाएगा जिसमें जो बहुमत के आंकड़े से काफी ऊपर गठबंधन है, वो अलग बात है। देखिए, राजनीति में हर कोई चाहता है, वो राजनीति के लिए आया है, संसद में ज्यादा भागीदारी हो ये कौन नहीं चाहता है। छोटा दल है तो वो चाहता है कि वो बड़ा बन जाए, बड़ा दल है तो चाहता है कि और मजबूत हो जाए, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अब जब BJP को अपने दम पर बहुमत नहीं मिला तो तमाम विरोधी दल ये जो इस बात को लेकर खुश हो रहे हैं कि क्या कहीं कोई दूर संभावना कभी बाद में क्या बन सकती है, इसको लेकर कयासबाजी या इसको लेकर कुछ ऐसे मीडिया में ऑफ रिकॉर्ड बोलना या फिर इस तरह की बयानबाजी कुछ नेताओं के द्वारा करना। हालांकि अभी विपक्ष ने भी ये बिल्कुल साफ कर दिया है कि वो विपक्ष में ही बैठने जा रहे हैं, जहां उनकी जगह दो हज़ार चौदह और उन्नीस में जिस बेंच की तरफ थी, ट्रेजरी बेंच के बगल में या उसके सामने, वहीं बैठने जा रहे हैं। तो ये बहुत स्पष्ट है। लेकिन राजनीति में जब सरकार गठन की प्रक्रिया होती है तो ये चर्चाएं होती है। अगर बहुत पूर्ण बहुमत से एक दल प्रचंड बहुमत से आता है तो चर्चा ये होती है कि कौन-कौन मंत्री बनेगा, कितने नए चेहरे शामिल होंगे, पुराने कितने जगह पाएंगे। और जब एक गठबंधन में कुछ महत्वपूर्ण सहयोगी उभरते हैं तो उन सहयोगियों को क्या मंत्री मिलेगा, कितने मंत्री मिलेंगे, क्या पोर्टफोलियो होगा, ये स्वाभाविक भी है, ये चर्चा होगी भी। और देखिए डिमांड भी होती है, वो आंतरिक बातें होती है।
चलिए शैलेंद्र, अब थोड़ा सा अब थोड़ा सा चर्च थोड़ा सा इस चर्चा को और दूसरी दिशा में लेकर के जाते हैं। प्रधानमंत्री के उद्बोधन के जो विषय हैं उनकी रोशनी में जैसे ही तीसरी बार उनको जनमत मिला, उसके बाद जब उन्होंने पहली बार देश को संबोधित किया, उन्होंने कहा कि हमारी लड़ाई जारी रहेगी। जो वायदे उन्होंने कहे थे भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई वो जारी रहेगी। यानी जिस तरह की हम गतिविधियां पहले देखते आए हैं उससे अब सरकार ये हटने वाली नहीं है। मोदी की गारंटी का इस्तेमाल कई बार किया गया चुनाव में, उस दिन भी प्रधानमंत्री ने इस वाक्य का इस्तेमाल किया कि ये मोदी की गारंटी है, इसमें कोई दौरा नहीं, देश को आगे लेकर के जाएंगे, तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाएंगे और भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई जारी रहेगी। अब जब एक पहले से मजबूत विपक्ष आपको संसद में नजर आएगा, सत्ता पक्ष एनडीए गठबंधन जिसके संसदीय दल की बैठक अब से थोड़ी देर बाद होने वाली है, उनकी रणनीति क्या रहने वाली है संसद में?
देखिए, पहली रणनीति तो बहुत स्पष्ट होगी कि जिन मुद्दों पर कहीं कोई कोई मतभेद नहीं है एनडीए के सहयोगियों के बीच, और जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एजेंडा रहा है, जो BJP का एजेंडा रहा है, BJP के संकल्प पत्र में शामिल रहा है, उनको तेजी से आगे बढ़ाया जाए। 2014 और 19 में जिस सफर पर BJP की सरकार, मोदी की सरकार आगे बढ़ी है, उनमें जो आर्थिक मोर्चे पर जो तमाम फैसले, उनको निरंतरता से आगे बढ़ाया जाना है। जैसे एक उदाहरण के तौर पर सबको घर देने की जो कवायद शुरू हुई, उसमें जो बचे हुए लोग हैं उनको कैसे संतृप्त किया जाए, यानी पूरी तरह से जो नए लोग जब घर परिवार अलग हो जाते हैं या फिर उनको घर की जरूरत होती है गरीबों में, वो सब एक तरह से उस टारगेट को पूरा किया जाए।
जी।
हर घर में नल से जल, वो योजना जितनी आगे बढ़ी उसको, तो वो आर्थिक बात हो गई जिसमें तमाम आर्थिक सुधारों के फैसले हैं, वो आप हमसे बेहतर समझते हैं अजय, चूंकि आप आर्थिक पत्रकार लंबे समय से हैं।
<clears throat> जी जी।
दूसरी बात यह है कि विचारधारा से जुड़े फैसले, विरासत से जुड़े फैसले जो संकल्प पत्र का हिस्सा है, उसमें सहमति बनाकर आगे बढ़ा जाना। जैसे एक देश एक चुनाव BJP के संकल्प पत्र के एजेंडे में है, उसको लेकर एक रिपोर्ट भी आई है, 2029 तक कहा गया है कि लागू भी किया जा सकता है। अब उस पर किस तरह से सहमति बनेगी, उस पर आगे बात होगी, वो देखिए उसको सहमति बनाकर पार्टी और एनडीए आगे बढ़ना चाहेगी। JDU ने एक दिन कहा भी कि देखिए जो कॉमन सिविल कोड जैसे मुद्दे हैं, समान नागरिक संहिता जैसे जो मुद्दे हैं, उसको लागू उसको लागू किया जा सकता है, लेकिन सबसे बात करके एक आम राय बनाकर, तो उस प्रक्रिया का पालन करने की कोशिश ज्यादा की जाएगी।
इसके हम खिलाफ नहीं है। जी जी।
अगर किसी भी मुद्दे पे कोई मतभेद या कोई सुझाव आता है तो उस पर विचार किया जाए, एनडीए के सहयोगियों से बातचीत करके आम राय के साथ आगे बढ़ा जाए। तो दो मुद्दे हैं, एक तो आर्थिक तौर पर हमने
चलिए, आप कह रहे हैं कि जो चर्चा है जो चर्चा है वो और ज्यादा होगी नई संसद में, और ये किसी भी मजबूत लोकतंत्र के लिए बेहतर है। प्रधानमंत्री खुद भी कह चुके हैं कि अगर कोई कमी नजर आती थी तो मजबूत विपक्ष की, अब शायद अगले पांच साल उन्हें भी मौका मिलेगा और विपक्ष को भी मौका मिलेगा कंस्ट्रक्टिव बहस में देश को लेकर के जाने का और वहां के मंथन से कुछ अमृत निकलने का।
पर एक सवाल है, एक अजय।
मेरे पास वक्त इतना ही है शैलेंद्र, आपसे हम चर्चा बाद में करेंगे। चलिए आप ठीक है, अपनी बात कहिए प्लीज।
देखिए, मजबूत विपक्ष तो निश्चित तौर पर 2019 के मुकाबले हुआ है, लेकिन विपक्ष क्या वो जिम्मेदारी निभाएगा, ये सवालों के घेरे में है। राहुल गांधी ने जेपीसी की मांग स्टॉक मार्केट के उठापटक पर कर दिया। आप जानते हैं स्टॉक मार्केट का इतिहास रहा है, कभी ऊपर जाता है कभी नीचे जाता है, आंकड़ों के साथ हमेशा ऊपर नीचे होता रहता है।
बात अगर शुरू होगी तो बहुत दूर तक जाएगी शैलेंद्र
और 2014 से अब तक तो लाखों करोड़ निवेशक कमा चुके हैं।
जी।
हाँ हाँ, तो इसलिए वो भविष्य के गर्भ में है कि वो कितनी रचनात्मक भूमिका।
बात अगर शुरू होगी स्टॉक मार्केट पे तो बहुत दूर तक जाएगी और विपक्ष ज्यादा बेहतर तरीके से फंसता नजर आएगा, ये भी जानते हैं वो बहुत अच्छे से।
बिल्कुल
उनके पूर्व वित्त मंत्री तक घेरे में आ सकते हैं और घेरे में आ चुके हैं।
बिल्कुल, इसीलिए कह रहा हूं।